नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel microwave Nagal. इस वीडियो में इस समय इंडिया के टू टॉप ब्रांड Exide और luminous की solar battery का कंपैरिजन होगा और साथ ही साथ एक नॉन solar battery और एक solar battery का भी कंपैरिजन हो जाएगा। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों आपके लिए, पता नहीं क्या क्या करना पड़ रहा है, लेकिन सेटिस्फैक्शन इस बात का है कि हम भी और आप भी एक निष्कर्ष तक पहुंच रहे हैं, एक रिजल्ट मिल रहा है और battery उपभोक्ता बहुत आसानी से निर्णय ले रहा है कि उसको कौन सी battery leni chahiye. वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम इनका वजन आपको दिखाएंगे, इनका वेट दिखाएंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखना, तभी किसी निष्कर्ष पर पहुंच पाएंगे। और दोस्तों luminous की यह नॉन solar battery है और इसका वेट हम देख रहे हैं कि 54 केजी 700। Exide की 150 AH solar battery है और इसका वजन हम देख रहे हैं कि छप्पन किलो 330 ग्राम है। Luminous की 150 AH solar battery है और डिस्प्ले में वेट हम देख रहे हैं कि छप्पन किलो 990 ग्राम है। दोस्तों तीनों बैटरियों को टेस्टिंग काउंटर पर सजा लिया गया है। यह Exide की solar tubullar battery 150 AH 3 साल रिप्लेसमेंट वारंटी में है। यह luminous की solar tubullar battery 150 AH 3 साल की ही रिप्लेसमेंट वारंटी में है और यह luminous की 150 AH नॉन solar battery है, इसकी भी 3 साल की ही रिप्लेसमेंट है। तीनों battery कंपनी charge हैं। पहले हम इनको बराबर लोड से डिस्चार्ज करेंगे, जिससे यह डाउट समाप्त हो जाएगा कि कोई battery कम या ज़्यादा charge हो सकती है। तो समान रूप से इनको डिस्चार्ज करेंगे, जब तक inverter low battery cut off नहीं दिखाएगा तब तक इनको हम चलाएंगे। तो इनके inverter चला देते हैं। दोस्तों तीनों inverter low battery cut off हो गए हैं, तीनों लोड आप देख रहे हैं बंद हैं। एक बार फिर से हम inverter के स्विच ऑन करके आपको दिखा देते हैं। तीनों inverter एक बार फिर से मैंने चालू कर दिए हैं और कुछ देर के बाद कैमरे के सामने ही यह लो battery कट ऑफ हो जाएंगे। लंबी विसिल है और लो battery का इंडिकेटर आया हुआ है और inverter बंद हो चुका है। और लंबी विसिल देकर यह inverter भी ऑफ हो चुका है।
यह inverter भी लो battery कट ऑफ हो चुका है। तो इस प्रकार एक समान लोड से हमने इन तीनों बैटरियों को एक समान रूप से डिस्चार्ज कर लिया है। और अब इनसे लोड को हम यहाँ से हटा देते हैं। टेस्टिंग बोर्ड को मेन लाइन से कनेक्ट कर लिया है और inverter की मेन लीड को इस टेस्टिंग बोर्ड से कनेक्ट हमने कर लिया है। यूनिट हम देख रहे हैं कि इस समय जीरो है, टेयर जीरो हमने कर लिया है और यहीं से हम इसकी चार्जिंग को ऑन कर देते हैं। मेन और चार्जिंग के इंडिकेटर आ गए हैं और 240 वाट के लगभग चार्जिंग का लोड इस समय चल रहा है और यह Exide की solar battery है। उसी प्रकार Luminous की solar battery के साथ जो inverter लगा हुआ है, इसके मीटर के यूनिट को भी हम टेयर जीरो कर लेते हैं, स्विच ऑन कर देते हैं। मेन और चार्जिंग का इंडिकेटर आ गया है। 220 वाट से यह inverter इस battery को charge कर रहा है। और इसी प्रकार जो हमारी तीसरी battery है 150 एच में ही नॉन solar Luminous की battery है। पहले यूनिट को टेयर जीरो करेंगे और यूनिट को जीरो हमने कर लिया है, स्विच ऑन कर देते हैं। inverter में मेन और चार्जिंग का इंडिकेटर आ गया है और डिस्प्ले में हम देख रहे हैं कि लोड भी चालू हो गया है। लगभग वही 225-30 वाट का लोड चार्जिंग का चल रहा है और तकरीबन 8 से 10 घंटे इनको charge होने में लगेंगे। तब तक आप वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो को अंत तक देखना, एक बहुत अच्छा रिजल्ट यहाँ पर आने वाला है। दोस्तों 10-12 घंटे के बाद हम देख रहे हैं कि हमारी तीनों battery फुल्ली charge हैं। टेस्टिंग मीटर में हम आपको दिखा रहे हैं इनकी यूनिट और एम्पियर कितने इस समय चल रहे हैं। यह Exide की solar tubullar battery है और इसके inverter के टेस्टिंग मीटर को हम देख रहे हैं तो इस समय यह केवल 14.3 वाट की एनर्जी से battery को charge कर रहा है और यूनिट इसने कंज्यूम किया है 1.49 यूनिट। दूसरी battery हमारी Luminous की solar tubullar battery है। इसके टेस्टिंग मीटर को हम देख रहे हैं कि यह 35 वाट की एनर्जी से battery को इस समय charge कर रहा है और इसने 1.92 यूनिट कंज्यूम की है। तीसरी battery नॉन solar battery है, 150 एच में ही है और यह 42 वाट की एनर्जी से charge हो रही है और इसने एनर्जी का कंजप्शन किया है 1.65 यूनिट का। तो इस प्रकार तीनों battery फुल charge हैं, ट्रिकल चार्जिंग पर है। battery को एक आध एम्पियर की एनर्जी इस समय जा रही होगी, तो मात्र एक एम्पियर से battery charge हो रही है।
अब हम इनको ग्रिड से डिस्कनेक्ट करेंगे और इन पर लोड चलाकर देखेंगे कि कितने यूनिट हमको मिलेगी, कौन सी battery कितना बैकअप देगी। तीनों inverter के साथ टेस्टिंग बोर्ड कनेक्ट करके और टेस्टिंग बोर्ड में यह लोड कनेक्ट कर लिए गए हैं। तीनों लोड एक समान हैं और तीनों ही बैटरियों पर एक समान ही inverter हैं। तीनों inverter के स्विच ऑन कर देते हैं। inverter चालू हो गया है और यूनिट को टेयर जीरो हमने कर दिया है। दूसरा inverter भी चालू हो गया है और यूनिट को यहाँ पर हमने टेयर जीरो कर लिया है। तीसरा inverter भी चालू है और इसके यूनिट को भी टेयर जीरो कर देते हैं। तीनों inverter के लिए हमने यूनिट को टेयर जीरो कर लिया है और समय नौ बज चुके हैं। तीनों ही inverter पर लोड चालू कर देते हैं। तीनों हीटिंग रोड हम देख रहे हैं कि तीनों हीटिंग रोड हमारी चालू हो गई है। कैमरामैन से कहूंगा डिस्प्ले में एक बार फिर से दिखाएं। यहां पर हम देख रहे हैं कि 478 वाट का लोड चालू हो गया है। दूसरे inverter में 480 वाट का लोड चालू हो गया है और तीसरे inverter में चार सौ बहत्तर वाट का लोड चालू हो गया। लोड लगभग बराबर है, एक दो वाट का ऊपर नीचे रहता है। ठीक 9 बजे तीनों inverter पर बराबर लोड हमने चालू कर दिया है और अब देखेंगे कि कौन सी battery कितना बैकअप देगी, कितने यूनिट हमें प्राप्त होगी। सब कुछ लाइव आप कैमरे के सामने देखेंगे, वीडियो में कोई कटिंग नहीं होगी। वीडियो का यह पार्ट हम आपको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखाएंगे। और तब तक दोस्तों वीडियो को लाइक करके कमेंट कर लेना और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और दोस्तों inverter लो battery देकर बंद हो चुका है। एक बार इसको ऑन करके इसकी डिस्प्ले की रीडिंग चेक कर लेते हैं। लगातार लो battery का इंडिकेटर आ रहा है और डिस्प्ले में हम देख रहे हैं कि वाट इस समय है 380 वाट के आसपास है और यूनिट हो रही है 0.34 यूनिट हमें यहां से मिली है।
और समय हम देख रहे हैं कि इस समय घड़ी में नौ बजकर पैंतालीस मिनट हुआ है, नौ बजे हमने चालू किया था। तो इसका मतलब इस battery ने हमें जो बैकअप दिया है 45 मिनट का बैकअप यहाँ से मिला है। इस battery को charge करने में 1.49 यूनिट हमारी खर्च हुई थी और जो हमें यूनिट मिला है वह 0.34 यूनिट हमें मिला है। इस प्रकार यूनिट लॉस हुआ है 1.16 यूनिट का यहाँ पर लॉस हुआ है। और इस battery का यदि हम एनर्जी परसेंटेज लॉस देखें तो 78% का यहाँ पर लॉस हुआ है, जो कि एक बहुत बड़ा लॉस है। दोस्तों, दोनों बैटरियों के हम देख रहे हैं कि लो battery के इंडिकेटर लगातार चल रहे हैं और इस battery का inverter का भी लो battery का इंडिकेटर जल रहा है, यानी दोनों battery डिस्चार्ज होने के आसपास हैं, किसी भी समय inverter बंद हो सकते हैं। इस वाले inverter ने 0.72 यूनिट का जनरेशन किया है और इस वाले battery ने 0.70 यूनिट का जनरेशन किया है। अभी अंतिम बिंदु तक चलने देते हैं, उसके बाद रीडिंग को देखेंगे। और दोस्तों, नॉन solar battery वाला inverter लो battery देकर ऑफ हो गया है। रीडिंग चेक करने के लिए एक बार हम इसको ऑफ करके ऑन कर देते हैं। समय हम देख रहे हैं दस बजकर इकतालीस मिनट हुआ है, यानी यह battery एक घंटा इकतालीस बयालीस मिनट चली है। यूनिट हम देख रहे हैं कि 0.72 यूनिट का यहां पर जनरेशन हुआ है। और दोस्तों, inverter बंद हो चुका है। एक घंटा 45 मिनट, वन आवर 45 मिनट का बैकअप इस battery ने दिया है। रीडिंग देखने के लिए एक बार हम इसको ऑफ करके ऑन कर लेते हैं।
डिस्प्ले में हम देख रहे हैं कि 0.77 यूनिट हमें यहाँ से इस battery से मिली है और एक घंटा 45 मिनट का इस battery ने बैकअप दिया है। दोस्तों, आपने देखा कि तीनों ही battery Exide solar tubular battery, Luminous solar tubular battery और तीसरी battery luminous की ही नॉन solar battery है। तीनों battery 150 एएच में है। थ्री ईयर इनकी रिप्लेसमेंट वारंटी है, लिखा हुआ इस पर 60 मंथ है और इस पर भी 60 मंथ है। वैसे तो कैमरे के सामने आप बिल्कुल सब कुछ स्पष्ट देखा ही है। फिर से एक बार मैं पूरा एनालिसिस इनका बता रहा हूं, स्क्रीन पर आप देख भी रहे हैं। इसका वेट हुआ है 54.7 केजी। Luminous की solar battery का वेट हुआ था 56.9 केजी, 57 केजी मान सकते हैं, और Exide का वेट हुआ था 56.3 केजी। charge होने में जो यूनिट इन्होंने कंज्यूम की है, इस battery ने 1.65 यूनिट कंज्यूम की है, इस battery ने 1.92 यूनिट कंज्यूम की है और इस battery ने 1.49 यूनिट कंज्यूम की है। एक समान इन पर लोड चला गया है। स्टार्टिंग में लोड 480 वाट का था, लास्ट में घटते घटते 380 वाट तक पहुंच गया था। औसत लोड 430 तीनों ही inverter पर बराबर चला है। बैकअप की यदि बात करें तो इस battery ने वन आवर 42 मिनट का बैकअप दिया है, इस battery ने वन आवर 45 मिनट का बैकअप दिया है और इस battery ने ओनली 45 मिनट का बैकअप दिया है। बैकअप के समय इस battery ने 0.72 यूनिट का जनरेशन किया है, इस battery ने 0.77 यूनिट का जनरेशन किया है और इस battery ने 0.34 यूनिट का जनरेशन किया है। और एनर्जी लॉस की यदि परसेंटेज में बात करें तो इस Battery inverter का एनर्जी लॉस है 57%, इस Battery inverter का एनर्जी लॉस है 60% और इस Battery inverter का एनर्जी लॉस मिला है 78%। जानकर भेजा ठसक गया है। न जाने इस battery में मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है या किस कारण से इस battery का परफॉर्मेंस इतना कम रहा है। इस डाउट को दूर करने के लिए अगली वीडियो में मैं इसी मॉडल नंबर की दूसरे सीरियल नंबर की कैमरामैन से कहूंगा कि इस battery का सीरियल नंबर दिखाएं। इस battery का सीरियल नंबर आप देख सकते हैं। अपने डाउट को दूर करने के लिए और किसी प्रोडक्ट के साथ नाइंसाफी न हो इस बात को देखते हुए हम इसी मॉडल नंबर की टेस्टिंग दोबारा से दूसरी वीडियो में आपको दिखाएंगे। और दोस्तों, वारंटी मैंने बता ही दी है कि थ्री ईयर इनकी रिप्लेसमेंट वारंटी है। और यदि प्राइस की बात करें तो इस battery का इस समय मार्केट प्राइस 13,500 है, इस battery का 13,500 है और इस battery का 12,500 का इस समय प्राइस है। सौ दो सौ रुपये अलग-अलग सेलर या अलग-अलग जगह से आपको ऊपर नीचे हो सकता है। और दोस्तों, मेरे द्वारा इन बैटरियों के संबंध में दी गई यह जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और आपका कोई क्वेश्चन हो या किसी battery का कंपैरिजन आप देखना चाहते हैं तो कमेंट करना, और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।